नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel dj annu में। और दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक नया FLP project जो कि मेरा खुद का क्रिएशन है। इस FLP का नाम है दोस्तों salame ishq meri jaan, जो कि एक ओल्ड रिमिक्स है जिसको मैंने सन 2017 में रिमिक्स किया था। इस FLP में आपको जो पासवर्ड मिलेगा वो 4 स्टेप में मिलेगा, जो कि वीडियो के बीच बीच में ही दिखाई देगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा अगर आपको पासवर्ड गेन करना है तो। तो ठीक है दोस्तों, इस FLP में ऐसी क्या खासियत मैं आपको बताऊंगा, तो उसके लिए आप वीडियो पर बने रहिए। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे आपको ऐसे interesting videos, interesting musical musical steps आपको मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आइए स्क्रीन पर आते हैं देर न करते हुए। तो दोस्तों देखिए हम स्क्रीन पर आ गए हैं, ठीक है। और ये हमारा कुछ इस प्रकार से अरेंजमेंट है हमारे इस सॉन्ग का। तो हम सबसे पहले आपको थोड़ी सी क्लिप सुना दे रहे हैं।
इश्क वालों से न पूछो इश्क मेरी जान, जरा कबूल कर लो, salame ishq मेरी कबूल कर लो। मेरा हम सफर के लिए, मेरा दिल बेचैन है, हम सफर के लिए।
तो देखा दोस्तों, कुछ इस प्रकार से ये सॉन्ग मैंने अरेंजमेंट किया है। आप लोगों ने ये मेरा सॉन्ग सुना ही होगा, और जिन लोगों ने नहीं सुना है इस सॉन्ग का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस सॉन्ग का अब हम रिव्यू करते हैं, यानी कि इस FLP का रिव्यू करते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि हमको एज it is जो सॉन्ग का स्ट्रक्चर है, यानी कि जो सॉन्ग का फील है, जिस हिसाब से सॉन्ग चल रहा है, ठीक है, तो हमको उसको उसी अंदाज में उसी हिसाब से रखना पड़ता है। ज़रूरी नहीं है कि अब ये एक मुजरा टाइप का सॉन्ग है, ठीक है, या कोई कव्वाली टाइप का सॉन्ग है, तो हम इसमें क्या करते हैं, हम उसको क्लब बना देते हैं, हम उसको ट्रांस बना देते हैं, हम उसको ईडीएम बना देते हैं, हम उसको हिप हॉप बना देते हैं, ये तमाम तरीके का करते हैं, ठीक है। अच्छा भी लगता है, ऐसा बहुत सी क्रिएटिविटी होती है और वो अच्छा भी लगता है। बट दोस्तों कभी-कभी कोई कोई सॉन्ग ऐसा होता है जिसको हमको बिल्कुल छेड़ना ही नहीं चाहिए। हमको थोड़ा बहुत उसमें जो भी अपनी क्रिएटिविटी दिखा के सॉन्ग के फील के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। अब आप मान के चलिए कि ये जो हमारा सॉन्ग है, ये इसका जो स्केल यार सॉरी टेम्पो है 99 है। अब अगर मैं इसको 120 पे कर दूं या 130 पे कर दूं तो दोस्तों ये सॉन्ग एकदम बेकार हो जाएगा, बिल्कुल बकवास लगेगा, ठीक है, ये किसी लायक नहीं रहेगा सुनने के लिए, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों कभी-कभी किसी-किसी सॉन्ग के टेम्पो, उसका सॉन्ग का फील, उसके रिदम के साथ हमको छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, क्योंकि ये एक एपिक सॉन्ग है, ठीक है, ये बड़े से बड़े बूढ़े से बूढ़े इस सॉन्ग को पसंद करेंगे। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों इस सॉन्ग का जो ओरिजिनल टेम्पो है इसको मैंने चेंज नहीं किया है, यानी कि इसका जो 99 टेम्पो पे ही मैंने रखा। अब आप देखिए कि ये हमारा मिक्सर चैनल है, ठीक है। अब ये मिक्सर चैनल में आप देख सकते हैं कि ये 15 नंबर के मिक्सर चैनल में ये आया है।
और 15 नंबर के मिक्सर चैनल में आप देख सकते हैं इसके बैकग्राउंड को मैंने रिमूव करने के लिए पैरामीट्रिक EQ टू लगाया है, इस पर ऐसा ऐसा किया है, ये भी इसमें फिर दोबारा से लगाया है और क्लीन करने के लिए रिवर्ब डिले ऐड किया है। अब ये रिवर्ब डिले दोस्तों है क्या, ठीक है, ये इस सॉन्ग में पूरा जो आप जैसे इधर अगर आपको मैं दिखाता हूँ तो पूरे सॉन्ग में मैंने थोड़ा सा रिवर्ब ऐड किया है, क्योंकि थोड़े से मुझे सॉन्ग में एक एक मतलब वाइडनेस चाहिए था, एक हॉल टाइप का एक ऐसा इफेक्ट चाहिए था दोस्तों, तो उसके लिए मैंने रिवर्ब का ऐड किया, ठीक है। बाकी ये नीचे आप दे, देख सकते हैं फ्रूटी डीले और रिवर्ब टू का इस्तेमाल मैंने एज अ ऑटोमेशन लगाया है। अब ये ऑटोमेशन मैंने क्यों लगाया, आप देख सकते हैं कि ये ऑटोमेशन जैसे कि यहाँ से मेरा ये रिवर्ब टू और फ्रूटी डीले, ये दो ऑटोमेशन मैंने यहाँ पे लगा रखे हैं इस सॉन्ग के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्योंकि यहाँ मेरा कोई भी रिदम नहीं चल रहा है, जिसके लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा सा इस सॉन्ग को भरने के लिए, इसके फील को और बढ़ाने के लिए रिवर्ब और डीले का ऐड यहाँ पे मैंने किया है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब आ जाते हैं गाने की ओरिजिनलिटी रिदम के ऊपर। तो कभी-कभी जैसा कि मैंने बोला कि सॉन्ग के ओरिजिनल रिदम यानी कि सॉन्ग के ओरिजिनल फील के साथ हमको छेड़खानी नहीं करनी चाहिए, हमको उतना ही काम करना चाहिए जितने में हमारा काम परफेक्ट हो जाए और सॉन्ग सुनने में बेकार सा भी ना लगे। तो दोस्तों इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम इसके अगर मेन रिदम सेक्शन पर आते हैं तो आप देखिए,
सफर।
तो अगर आप दोस्तों सॉन्ग को सुनेंगे, बड़े ध्यान से सुनेंगे, हेडफोन से या ईयरफोन लगा के अगर आप सॉन्ग को सुनेंगे, ओरिजिनल सॉन्ग के रिदम को सुनेंगे, तो जो मैंने ये रिदम आपको ये मैं सुना रहा हूँ कुछ इसी प्रकार से ये सॉन्ग का रिदम है। हालांकि इस प्रकार से नहीं है, थोड़ा बहुत उसमें चेंज है, तो मैं यानी कि मतलब जो पैटर्न है वो इसी पर ही आधारित है। तो दोस्तों ओरिजिनल सॉन्ग के पैटर्न को मैंने कॉपी किया है और अपना एक डुप्लीकेट पैटर्न बनाया है अपनी नए नए इफेक्ट्स, नए नए क्रिएटिविटी के साथ। तो दोस्तों अब हम किक पर आ जाते हैं। तो देखिए किक को मैंने मिक्सर चैनल छः में डाल दिया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये छः और छः के बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं छः नंबर में है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पैरामीट्रिक EQ टू का इस्तेमाल करके मैंने किक को हार्ड बनाया, ठीक है। हार्ड बनाने के बाद दोस्तों अब आपको मैं इधर दिखा दे रहा हूँ, ये हमारा किक का काम हो गया ख़त्म। अब इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पे परकशंस लगाया, ठीक है। जब तक दोस्तों अगर हम परकशंस नहीं लगाएंगे सॉन्ग के रिदम के अंदर, तब तक उसमें हमें लगेगा कि कुछ ना कुछ किसी ना किसी चीज़ की कमी रह गई है दोस्तों। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ मैंने परकशंस का यूज किया। अब एक परकशंस का यूज मैंने किया नहीं, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच प्रकार के परकशंस का यूज करके मैंने थ्री टू पे बेस लाइन बनाया, यानी कि किक को छोड़कर वन टू थ्री, फिर किक को छोड़कर वन टू, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने बेस लाइन ये बनाया, ठीक है। अब दोस्तों एज it is मैंने अलग अलग तरीके का परकशंस यूज किया, ठीक है। जैसे कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से है। इस प्रकार का मैंने परकशंस यूज करके कुछ ऐसा रिदम मैंने क्रिएट किया पहले।
ठीक है। अब इस पे दोस्तों मैंने थोड़ा सा ढोलक का पंच दिया, यानी कि ढोलक का फील दिया। अगर मैं ढोलक का फील नहीं दूंगा दोस्तों तो ये सॉन्ग मुझे मतलब यानी कि ये एक क्लासिकल टाइप का सॉन्ग है मुजरा, तो ये उसका फील को ख़त्म कर देगा, ठीक है। इसलिए मैंने एक ढोलक को यहाँ पे ऐड किया ताकि इस सॉन्ग के फील को ख़त्म ना करे, ठीक है। अब जैसे किक के नीचे मेरा जो ढोलक का जो बेस वाला पार्ट था उसको मैंने कट किया, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ नीचे, क्योंकि हमारी ये किक को डिस्टर्ब ना करे, यानी किक के नीचे जो भी फ्रीक्वेंसी है उस फ्रीक्वेंसी को मैंने हटा दिया ताकि हमारे किक को डिस्टर्ब ना करे और किक हमारा क्रिस्टल क्लीन चलता रहे, ठीक है दोस्तों। तो ये छोटी छोटी चीज़ों को करके हम अपने काम को और बेहतर बना सकते हैं। अब अगर तीनों को एक साथ जैसे मैंने सुना है आपको इस प्रकार लगे, इधर मैंने एफएक्स लगाया और इधर फीलर्स के लिए मैंने अलग से एक टॉम का यूज किया, देखा आपने, ये एक फीलर्स का यूज किया मैंने टॉम का यूज करके, ठीक है दोस्तों। अब आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये आपस में ये सारी साउंड्स मर्ज हो गई है, ऐसा नहीं लग रहा है कुछ अलग तरीके से चल रहा है, एकदम परफेक्ट चल रहा है दोस्तों। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ मैंने एक सिंबल लगाया, ये सिंबल यानी कि बहुत लाइट मैंने इसको रखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है, और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है इस तरीके का। बाकी इधर आप देख सकते हैं एक मैंने रिवर्ब लगाया, यानी कि रिवर्ब क्रैश लगाया, यानी कि एफएक्स लगाया।
बेचैन है हम सफर के लिए।
तो देखा दोस्तों, उसके बाद हम हम आ जाते हैं इधर, आपको दिखाते हैं कि इधर भी हमारा वही है टॉम फीलर के लिए। अब मैं दोस्तों उसके लिए अगर मैं लूप पे डिपेंड रहता तो शायद ये इतना अच्छा न बन पाता, बट दोस्तों मैंने इसके लिए लूप पर मैं डिपेंड नहीं हुआ, इसलिए दोस्तों ये बेस्ट बना, मेरे हिसाब से बना, मेरे अकॉर्डिंग ये फीलर्स। इसके बाद यहाँ मैंने डफ का लूप लगा दिया है। इसके बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं साइट्रस से मैंने आपको मैं इधर दिखा दे रहा हूँ, ये पियानो रोल को ओपन करके, ठीक है, सॉरी मैं साइट्रस बोल रहा हूँ, ये एनेक्सस का यूज करके दोस्तों यहाँ पे मैंने ये सॉन्ग का स्केल जो कि बी मेजर था, ठीक है, बी मेजर या बी माइनर इतना मुझे कंफर्म नहीं याद है दोस्तों, ठीक है, बट उसका मैंने यहाँ पे मेजर माइनर नहीं लगाया, मैंने बस उसका रूट नोट लगाया है बी, यानी कि आप ये समझ लीजिए गाने का जो मेन स्केल है वो बी मेजर या बी माइनर है। अगर मैं स्केल निकालूंगा तो थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए दोस्तों अभी यहाँ स्केल के बारे में आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। रूट नोट्स को मैं पकड़ के बी पे लगा दिया, ठीक है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, बाकी मेरा नीचे वॉइस टैग है, आगे आ जाते हैं। आगे भी सेम ये जो इधर चल रहा था पैटर्न वही पैटर्न इधर भी चल रहा है। बाकी जो इधर का मेन रिदम जो सेक्शन चल रहा था, इधर भी मेन वही रिदम सेक्शन सब चल रहा है सॉन्ग के अकॉर्डिंग, जहाँ पे जिसकी जो भी ज़रूरतें हैं। तो दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम थोड़ा ही काम करके अपने काम को बहुत अच्छा बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमको पूरे सॉन्ग में भरना है। अभी आजकल एक ऐसा सिस्टम चल गया है कि अगर जैसे कोई बंदा जिस तरीके का रिमिक्स करता है, लोग उसी तरीके का रिमिक्स के पीछे पड़ जाते हैं, उसी तरीके का करने लगते हैं। यही दोस्तों आपकी नाकामयाबी की सबसे बड़ा राज होता है दोस्तों, जिससे आप ग्रोथ नहीं कर पाते हैं और सक्सेस नहीं पा सकते। आपके अंदर जो कैपेबिलिटी है, जो क्वालिटी है, आप उसको दिखाइए ना। आप दूसरे को कॉपी करके ये मत साबित करिए कि मैं उनके जैसा कर सकता हूँ, बल्कि आप अपने काम को, अपनी क्रिएटिविटी को, अपने आप के अंदर जो एक अलग चीज़ है उसको प्रेजेंट करके दिखाइए कि हाँ ये मेरा काम है, यानी कि ये फलाने डीजे का काम है, उनके अलावा ये ऐसा काम नहीं कोई करता है। ठीक है, तो आप अपने काम में एक नयापन, एक यूनिकनेस लाइए। अब आप ही देखिए कि बहुत तरीके के गाने आप सुनते हैं, बट मेरे जो सॉन्ग होते हैं दोस्तों, जब भी शुरू से आप सुनते हैं वो हर एक सॉन्ग अलग-अलग टाइप, अलग-अलग पैटर्न पे आधारित रहता है। कोई भी सॉन्ग एक दूसरे को कॉपी नहीं करता, ना किसी दूसरे डीजे रिमिक्सर्स की कॉपी करता है। आज भी प्रेजेंट टाइम में अगर मैं जो भी अपने सॉन्ग बनाता हूं या जो मैं बनाऊंगा, ठीक है, तो उसको भी आप मर्ज कर लीजिएगा, किसी दूसरे के साथ कॉपी नहीं करता है दोस्तों। यही एक सक्सेस पाने का सबसे बड़ा मंत्र होता है कि आप जो भी काम करिए दिल से करिए और किसी दूसरे डीजे रिमिक्सर्स की कॉपी मत करिए। ठीक है दोस्तों, कोई बोलता है यूपी सत्तर स्टाइल, कोई यूपी तिरसठ, कोई यूपी बावन, पता नहीं अपना अपना क्या आप लोग अलग अलग नाम दे रखे हैं, यूपी सत्तर, पचहत्तर, बहत्तर, ठीक है। बट म्यूजिक के लैंग्वेज में दोस्तों हम इसको कुछ नहीं बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे ठीक है, अगर आप इसको यूपी सत्तर स्टाइल बोलते हैं या तिरसठ स्टाइल बोलते हैं या देसी स्टाइल बोलते हैं, तो दोस्तों ये आप बोलते हैं, ठीक है, ये उसका कोई ओरिजिनल, उसका कोई वास्तविक नाम नहीं है। ये आप अपने से अपना एक मनगढ़ंत नाम रखे हैं यूपी सत्तर स्टाइल, यूपी पचहत्तर स्टाइल, और ये आपके एक लोकल रीजन तक ही सीमित है। तो आप जब भी सोचिए दोस्तों, एक नेशनल लेवल की थिंकिंग को रख के इस बात को सोचिए कि मैं जो भी इस बात को बोल रहा हूँ या जो भी मैं इसका नामकरण कर रहा हूँ वो क्या सही है, क्या इसका ओरिजिनल नेम है, क्या इसका वो रियल नेम है। तो दोस्तों ये टिप्स मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि जो अगर आप सीरियस एक म्यूजिक प्रोड्यूसर बनना चाहते हैं, एक डीजे रिमिक्सर बनना चाहते हैं, तो उस जो भी सॉन्ग आप बना रहे हैं आप अपने सॉन्ग का जॉनर रखिए, ठीक है। जॉनर देखिए कि मेरा जॉनर क्या है। ज़रूरी नहीं है कि आप उसको लिख देंगे G M S base line, ठीक है, G M S bass line mix, annexus mix, harmer mix, harmless mix, कुछ भी रख सकते हैं। ये तो आप अपने लोकल एरिया में बंदे को दिखा सकते हैं, लेकिन अगर आप उसको नेशनल लेवल पर अगर आप उसको प्रेजेंट करेंगे तो बहुत लोग हंसेंगे आप लोगों के ऊपर। तो मेरा उम्मीद है कि मैं जो बोलना चाहता हूं आपसे कि एक जो ओरिजिनलिटी, जो प्रोफेशनल नेम जिस चीज़ का होता है, जिस सॉन्ग का होता है, जिस एलिमेंट्स का होता है, वही बोलिए, वही रखिए, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये सॉन्ग मैंने बनाया है, ठीक है। एक क्लासिकल टाइप का ये जो सॉन्ग है, क्लासिकल टाइप का एक देसी अंदाज में मैंने इस सॉन्ग को प्रेजेंट किया है। सॉन्ग का फील को एकदम मैंने ख़त्म नहीं किया है। और दोस्तों अगर हम मिक्सर पे आ जाते हैं अपने, तो अब अगर मिक्सर में हम आके आपको दिखा देते हैं कि इसके मास्टर चैनल में, तो आप देख सकते हैं कि मास्टर चैनल पे कहीं कुछ नहीं लगा है, केवल एक स्टीरियो इन्हेंसर का मैंने प्रयोग किया है, क्योंकि जब भी हम सॉन्ग रिमिक्स करते हैं तो ज़्यादातर हमारा जो सॉन्ग होता है वो मोनो होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम उसको स्टीरियो करेंगे तो स्टीरियो का मतलब लेफ्ट राइट चैनल पे वो डिवाइड हो जाएगा। अगर आपको स्टीरियो के बारे में और मोनो के बारे में जानना है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसके लिए एक आपको सेपरेट वीडियो बना के दूंगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का ये FLP अच्छा लगा होगा। और अभी तक आपकी स्क्रीन पर इस प्रोजेक्ट में लगा हुआ सारा पासवर्ड आ गया होगा, जो कि पासवर्ड 4 स्टेप में था। I hope कि आपने अच्छे से नोट डाउन कर लिया है। तो ठीक है दोस्तों, फिर से मिलते हैं आपसे अगले किसी नए एपिसोड, नए ट्यूटोरियल्स, नए म्यूजिकल स्टेप के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।